हेलो दोस्तों, मैं हूं सूरज और आप सभी सुन रहे हैं Suraj Ki Kahaniya. आशा करता हूं कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, आप सभी अपनी सेहत का पूरा पूरा ख्याल रखें, क्योंकि मेरी भी तबीयत कुछ दिनों से ठीक नहीं थी और अभी भी ठीक नहीं है। लेकिन फिर भी जब मैं थोड़ा रिकवर हुआ तो मैंने सोचा कि यार अब आप लोगों के लिए कहानियों को जल्दी से जल्दी अपलोड करूं, क्योंकि आप लोगों के बहुत सारे कमेंट्स आने लगते हैं कि भाई स्टोरी क्यों नहीं आ रही है। तो फाइनली आज मैं आप लोगों के लिए शायद ही ये मेरे चैनल पर पहली ऐसी कहानी है जो कि मैं Forest Officer के ऊपर ये मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ। तो उम्मीद है कि आपको Forest Officer की ये कहानी बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो प्लीज़ आप इसे पूरा वॉच करिएगा और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर ज़रूर करिएगा। नेक्स्ट स्टोरी बहुत ही अच्छी आने वाली है, तो पहले आप इसको सुनकर बताइए। तो आइए ज़्यादा समय बर्बाद ना करते हुए सुनते हैं आज की ये फॉरेस्ट ऑफिसर और yakshini की डरावनी कहानी। मैंने अपनी पत्नी को आवाज़ दी, अनु, अरे अनु, कहाँ हो तुम? अरे जल्दी से मेरी चाय लेकर आओ, मुझे देर हो रही है। अनु भागी भागी मेरे पास आई और कहा, अरे आपकी तबीयत इतनी ख़राब है, उसके बाद भी आपको बाहर जाना है। तो मैंने कहा, तुम जानती हो ना कि ये मेरी पुरानी आदत है, मुझे रोज़ गांव के चौराहे पर बैठकर अपने दोस्तों के साथ बातें करना कितना पसंद है और मैं एक दिन भी सिर्फ घर बैठे नहीं रह सकता। तो अनु ने कहा, अरे हाँ हाँ पता है, आप नहीं मानने वाले, साठ की उम्र हो गई है और तबीयत भी अक्सर ख़राब रहती है आपकी, इसके बाद भी आपको अपने दोस्तों के साथ होने वाली बैठक नहीं छोड़नी है, अभी लाती हूँ आपकी चाय। अनु ये कहकर चाय बनाने के लिए चली गई। थोड़ी देर के बाद अनु ने मुझे चाय दी और चाय पीने के बाद मैं चल पड़ा अपने गांव के चौराहे के पास, जहां पहले से ही मेरे दोस्त बैठे हुए बातें कर रहे थे। उनमें से एक था अभिराज, जो मेरा सबसे अच्छा दोस्त था। जब उसने देखा कि मैं आ रहा हूं तो उसने चिंता से मुझसे पूछा, अरे विकास भाई, तुम ऐसी हालत में भी यहाँ आ गए, अरे घर में आराम करना चाहिए ना तुम्हें। मैंने उससे कहा, अरे नहीं नहीं यार, मेरी तबीयत घर में पड़े हुए ठीक तो नहीं होने वाली, मैं तो तुम सबके साथ गप्पे मार कर ही तंदुरुस्त हो पाऊंगा। मेरी बात सुनकर मेरे सारे दोस्त हंस पड़े।
कुछ देर इधर उधर की बातें करने के बाद अचानक अभिराज ने कहा, अरे दोस्तों, हम सब इतने समय से यहाँ बैठकर गपशप करते हैं, लेकिन कभी भी हमने अपनी जवानी के दिनों के बारे में बातें नहीं की। क्यों ना आज कुछ पुरानी यादें ताज़ी कर ली जाएं। तुम सबके साथ कभी ना कभी कोई ऐसी घटना तो घटी ही होगी जिसे आप लोग कभी नहीं भूल सकते। क्या कोई है ऐसा जो सबके साथ कोई ऐसी घटना साझा करे? जैसे ही उसने वो बात कही, मुझे वो रात याद आई जिसे मैं मरते दम तक नहीं भूल सकता था। मैंने और मेरे साथियों ने उस रात को जो भी चीज़ें महसूस की वो रोंगटे खड़े कर देने वाली थी। तो मैंने कहा, मैं उस घटना को याद तो नहीं करना चाहता, लेकिन आज तुम्हें मैं एक ऐसी घटना के बारे में बताऊंगा जो मेरे साथ आज से 25 साल पहले घटी थी। वो रोंगटे खड़े कर देने वाली घटना है। सब लोग थोड़े हैरान हो गए। अभिराज के साथ मेरा दोस्त सुनील बैठा था। उसने पूछा, ऐसा क्या हुआ था भाई तुम्हारे साथ, जरा हम भी तो सुने। तो मैंने कहा, ये बात मेरे अलावा सिर्फ तीन लोगों को पता है। अपनी पत्नी से भी मैंने कभी भी उस घटना का जिक्र नहीं किया। आप सब तो ये जानते ही हैं कि आज से 25 साल पहले मैं फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में काम किया करता था। सबने हाँ में सर हिलाया। तो मैंने कहा, ये घटना उसी समय की है। मैं उड़ीसा में रहा करता था और तब मेरी शादी भी नहीं हुई थी। उड़ीसा में एक छोटा सा गांव था बारगढ़। उस गांव में एक जंगल था जहां पर कई अजीबो-गरीब घटनाएं अक्सर घटा करती थी। ऐसा भी कहा जाता था कि उस जंगल को किसी औरत का अभिशाप लगा हुआ था, जिसकी वजह से उस जंगल में अजीबो-गरीब घटनाएं हुआ करती थी। कोई भी उस जंगल में जाना नहीं चाहता था, क्योंकि वो जंगल इतना भयानक था कि दिन में भी वहां जाने से इंसान के रोंगटे खड़े हो जाएं। अब जरा सोचो कि ऐसे खतरनाक जंगल में अगर कोई रात को चला जाए तो क्या होगा। कुछ बहुत भयानक जिसके बारे में आप सब कल्पना भी नहीं कर सकते। अभिराज ने कहा, अरे ऐसा क्या हुआ था भाई तुम्हारे साथ? तो मैंने कहा, दरअसल मैं फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में काम करता था और मेरे साथ मेरे तीन और साथी थे, गगन, अन्वित और रूहान। हम चारों को ही एक फिक्स टाइम के बाद जंगलों की जांच करने के लिए जाना पड़ता था, ताकि कोई फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के अंडर आने वाले जंगलों में कोई इलीगल काम ना कर रहा हो। हम चारों का काम ही जंगलों में इधर-उधर घूमते हुए वहां होने वाली हरकतों पर नज़र रखना था। पाँच सालों से हमें इस काम का अनुभव था, लेकिन बारगढ़ के जंगल में हमें जो अनुभव मिला वो चौंका देने वाला था। हुआ यूं कि एक दिन मेरे पास फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के हेड का कॉल आया और उसने कहा, विकास, सुनने में आ रहा है कि कुछ लोग बारगढ़ के जंगल में इलीगल पेड़ों की कटाई करने के लिए वहां जाने की कोशिश कर रहे हैं। तुम्हें अपने टीम के मेंबर्स के साथ वहां जाकर चेक करना होगा। तो मैंने कहा, ठीक है सर, लेकिन कब जाना होगा? तो मेरे हेड ने कहा, जितनी जल्दी हो सके निकल जाओ, लेकिन संभल के जाना, क्योंकि उस जंगल के बारे में काफ़ी बातें फैली हुई हैं, तुमने तो सुना ही होगा। तो मैंने कहा, हाँ सुनी है, लेकिन मुझे उन बातों पर यकीन नहीं है सर। आप चिंता मत कीजिए, हम कल सुबह होते ही बारगढ़ के लिए निकल जाएंगे। इतना कहकर मैंने फ़ोन कट कर दिया और अपने तीनों साथियों को उनके अगले ट्रिप के बारे में बताया। तब रूहान ने कहा, अरे यार, फिर से जंगल में भटकना पड़ेगा, पता नहीं कब एक दिन की छुट्टी नसीब होगी। जब देखो तब जंगल में भटकने का काम देते रहते हैं सर हमें। तो मैंने कहा, अरे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की ड्यूटी है कि फॉरेस्ट को सेफ रखा जाए। तो गगन ने कहा, भाई तेरी बात तो सही है यार, लेकिन यार एक साल हो गए हमें एक दिन की छुट्टी भी नहीं मिली। जब देखो कोई ना कोई काम में लगा ही देते हैं। खैर क्या ही कर सकते हैं यार। लेकिन मैं सोच रहा था कि बारगढ़ के जंगल के बारे में जो बातें फैली हुई हैं वो सच हुई तो। मैंने सुना है वहाँ से पाँच साल पहले किसी औरत के रोने की आवाज़ आती थी और शायद बहुत लोग वहाँ से गायब भी हुए थे। तो मैंने कहा, कैसी बात कर रहे हो यार, ऐसा भी होता है क्या? मुझे तो लगता है कि ये सब इलीगली पेड़ काटने वालों की चाल है, ताकि वो लोग आराम से पेड़ काटते रहें और कोई उस जंगल में जाए ही ना, ताकि वो लोग पकड़े ना जाए। तो मेरे दूसरे साथी अवनीत ने कहा, शक तो मुझे भी है, वहाँ जाकर पता लगा ही लेंगे कि माजरा क्या है, चलो तैयारी कर लो। इतना कहकर मैं और बाकी सब तैयारी में लग गए और अगले दिन सुबह होते ही सब लोग बारगढ़ के लिए निकल गए। बारगढ़ एक बहुत छोटा सा गांव था जहां ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह बीस परिवार ही रहते होंगे। उस एरिया में जंगल का एरिया बहुत बड़ा था और सब आलोक और उसके साथियों को उसी एरिया की जांच करनी थी। बारगढ़ पहुंचते पहुंचते सबको दोपहर हो गई थी। जंगल के अंदर जाने वाले रास्ते के सामने हम सभी रुके और कार से बाहर निकले। तो मैंने कहा, पहुंच ही गए आखिर हम, चलो सारा सामान निकालो, उसके बाद हमें जल्दी से जांच पड़ताल भी करनी होगी। तो गगन ने पूछा, यार इतना बड़ा जंगल है, पता नहीं कितने दिन लग जाएंगे हमें यहाँ। तो मैंने कहा, चिंता मत करो, जंगल के बीचों बीच एक ताड़ का पेड़ है जहाँ पर एक छोटा सा लकड़ी का कॉटेज है, हम रात को वहाँ ठहर सकते हैं। तो रूहान ने कहा, तब तो ठीक है भाई, कम से कम रात को जंगल की ज़मीन पर तो नहीं सोना पड़ेगा।
इसके बाद हम सब लोग जंगल में चले गए। जंगल में जाते समय हम चारों साथी आसपास के एरिए को अच्छी तरह से जांच कर रहे थे। तो अन्वित ने कहा, यार ये जंगल कितना भयानक है, जरा देखो तो, बड़ी अजीब सी वाइब आ रही है यहाँ से, मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा है यहाँ। मैंने कहा, तुझे भी ऐसा लग रहा है? अरे मुझे लगा कि सिर्फ मैं ही ऐसा महसूस कर रहा हूँ। अरे पूरा जंगल ही अजीब लग रहा है यार। सबको वहाँ पर कुछ अजीब सी बेचैनी हो रही थी, लेकिन किसी को इसकी वजह समझ नहीं आ रही थी। दोपहर का समय था, लेकिन उस समय भी जंगल में बहुत कम रोशनी आ रही थी, क्योंकि पेड़ काफ़ी ऊंचे ऊंचे थे। इस वजह से जंगल में ऐसा लग रहा था मानो रात होने वाली है। हम चारों लोग अच्छे से जंगल की जांच पड़ताल कर रहे थे और कॉटेज में पहुंचने के लिए आगे बढ़े जा रहे थे, लेकिन जल्द ही शाम हो गई और उस वजह से जंगल में रोशनी ना के बराबर थी, यानी ऐसा लग रहा था जैसे रात हो गई हो। अब ऐसे में हमें अपनी स्पीड थोड़ी कम करनी पड़ी, क्योंकि अंधेरे की वजह से हमें चीज़ें देखने में थोड़ी परेशानी हो रही थी। इस तरह के काम सब पहले भी कर चुके थे, इसलिए हमें डर भी नहीं लग रहा था। हम लोगों ने अपने हाथों में टॉर्च पकड़ी हुई थी और सब साथ में चल रहे थे। बारगढ़ का वो जंगल बहुत बड़े एरिया में फैला हुआ था, इसलिए उसके बीचों बीच पहुंचने में हमें काफ़ी समय लग रहा था। कुछ देर तक तो सब कुछ ठीक था, लेकिन हाँ, जंगल से कुछ जंगली जानवरों की आवाज़ें भी आ रही थी, लेकिन ये आम बात थी और मेरे और मेरे साथियों के पास बंदूकें भी थी जानवरों से बचने के लिए। सब लोग बड़ी सावधानी से आगे बढ़ रहे थे, लेकिन उससे थोड़ा आगे जाने के बाद ही हमारे साथ कुछ अजीब चीज़ें होनी शुरू हो गई। अभिराज ने पूछा, कैसी अजीब चीज़ें? तो मैंने कहा, आप जानना ज़रूर चाहेंगे कि उनके साथ क्या हुआ। दरअसल हमारे साथ जो कुछ भी उस जंगल में हुआ वो सब कुछ गगन की अनजाने में की गई गलती की वजह से हुआ। बात ऐसी है कि चलते चलते हम लोग एक ताड़ के पेड़ के पास पहुंच गए। वो पेड़ काफ़ी ऊंचा था और सबने देखा कि उस पेड़ पर लाल धागे बंधे हुए थे। हमें ये देखकर काफ़ी अजीब लगा, क्योंकि हमें पहला ऐसा पेड़ मिला था जिसे देखकर सबसे ज़्यादा बेचैनी सी हो रही थी। तो रूहान ने उसे देखकर कहा, ये लो, लगता है कि यहाँ आसपास के लोग पूजा पाठ करने भी आते हैं, बड़े अजीब लोग हैं। तो गगन ने कहा, पूजा पाठ करने के लिए जंगल के बीचों बीच कौन आता है यार, वो भी एक पेड़ की पूजा करने के लिए। गांव के लोग ना सच में अंधविश्वासी होते हैं यार। ये बोलकर गगन ने उस पेड़ पर बंधा हुआ लाल धागा तोड़ दिया और उस रात जो भी हमारे साथ हुआ वो उस एक गलती के कारण ही हुआ, क्योंकि जंगल में जो भी घटनाएं घटती थी उसका गहरा राज उस ताड़ के ऊंचे पेड़ से ही जुड़ा हुआ था। हम सब लोग वहां से आगे तो बढ़ गए थे, लेकिन अपने पीछे अपनी बर्बादी का कारण छोड़ गए थे। उस ताड़ के पेड़ के कुछ दूर जाने के बाद दरअसल हमें एक और पेड़ दिखाई दिया जिस पर उसी तरह के लाल धागे बंधे हुए थे जैसे पिछले ताड़ के पेड़ पर थे।
गगन को ये देखकर थोड़ा गुस्सा आ रहा था क्योंकि वो अंधविश्वास के खिलाफ था और इसलिए उसने उस पेड़ पर लिपटे हुए धागे को भी तोड़ दिया और अपने पैरों तले कुचल भी दिया। हम लोग और आगे गए और एक बार फिर से हमें वैसा ही ताड़ का पेड़ मिला। इस बार भी गगन ने उस पेड़ के धागे को तोड़ दिया और बाकी साथियों के साथ आगे बढ़ गया। फिर थोड़ी देर के बाद गगन बुरी तरह थक गया तो उसने कहा, अरे बस अब मुझसे और नहीं चला जाएगा। अरे पता नहीं वो कॉटेज इस जंगल के किस कोने में है, मुझमें और ताकत नहीं है दोस्तों। तो मैंने कहा, लेकिन अभी इतनी रात को हम जंगल में ऐसे ही खुलेआम नहीं बैठ सकते यार, जंगली जानवरों का खतरा है यहाँ पर। थोड़ी देर में हम पहुँच ही जाएंगे, चलो जल्दी। मेरी बात मानने के अलावा गगन के पास और कोई रास्ता भी नहीं था, इसलिए वो मेरे साथ आगे चल दिया। लेकिन कुछ दूर और चलने के बाद गगन को बड़ा अजीब सा महसूस होने लगा। वो अपने आसपास की चीज़ों को बड़ी अजीब तरह से देखने लगा। फिर उसे कुछ समझ आया और उसने हम सबको कहा, एक मिनट रुको। तो रूहान ने बोला, क्या हुआ यार, तुम रुके क्यों? गगन डर गया था और हकलाते हुए बोला, ह, ह, हम रास्ता भटक गए हैं, हम यहाँ से पहले भी गुजर चुके हैं। मैंने और बाकी सबने अपने आसपास देखा और हम लोग भी ये देखकर हैरान हो गए। अन्वित ने कहा, अरे हाँ, हमने तो ये नोटिस ही नहीं किया, हम सच में रास्ता भटक गए। रूहान ने कहा, लेकिन हो सकता है कि जंगल में ऐसी ही कई जगहें हो तो। तो मैंने कहा, नहीं, गगन सही कह रहा है, वो देखो यहाँ पर भी वो ताड़ का पेड़ है जो पीछे मिला था और इस पर कोई लाल धागा भी नहीं है क्योंकि गगन ने इसे तोड़कर कुचल दिया था। गगन ने टॉर्च के जरिए उस धागे को ढूंढने की कोशिश की और सच में उसे वो धागा मिल भी गया, यानी हम लोग उस जंगल से पहले भी गुजर चुके थे। तो गगन ने कहा, अब क्या करें, कोई मैप भी नहीं है हमारे पास और ना ही इस जंगल का कोई आइडिया है, कैसे निकलेंगे अब हम यहाँ से? तो मैंने कहा, चिंता मत करो, कुछ कर ही लेंगे, चलो रास्ता ढूंढते हैं। हम सब लोग वापस से उस जगह से आगे बढ़ गए और सही रास्ता ढूंढने लगे। लेकिन चौंका देने वाली बात यही हुई कि हम लोग जिस भी रास्ते को चुनते वो रास्ता हमें वापस से उसी जगह पर ले आता जहां से हम गुजर चुके थे। गगन फिर हार मानकर ताड़ के पेड़ के नीचे बैठ गया। उसने कहा, पता नहीं क्या हो रहा है, बार बार इसी जगह पर क्यों पहुंच जा रहे हैं यार हम, मुझसे अभी और नहीं चला जाएगा। बाकी सब लोग भी चल चल कर थक चुके थे, इसलिए अब किसी में भी एक कदम आगे बढ़ने की ताकत नहीं थी। गगन को देखकर हम सब भी उसी पेड़ के नीचे बैठ गए। रूहान ने कहा, सुबह उठकर ही रास्ता ढूंढना सही होगा क्योंकि इस अंधेरे में हम ऐसे ही भटकते रह जाएंगे। सबको रूहान की बात सही लगी, इसलिए सब लोग अपना सामान एक साइड में रखकर पेड़ के सहारे बैठे ही आराम करने लगे। तो मैंने कहा, हम लोगों में से एक को जागते रहना होगा ताकि कोई जानवर पास आए तो वो सबको खबर कर सके, इसलिए हम बारी बारी से जागेंगे। पहले मैं रखवाली करता हूँ, तुम सब सो जाओ। मेरी बात सुनकर सब लोग सो भी गए। अब लगभग रात के बारह या साढ़े बारह बज रहे थे कि अचानक मुझे ऐसा लगा कि कोई उनके करीब आ रहा है। मुझे लगा कि कोई जानवर होगा, इसलिए मैंने अपनी सेफ्टी के लिए बंदूक उठा ली और आसपास नज़र रखने लगा। लेकिन जब काफ़ी समय तक मुझे कुछ दिखाई नहीं दिया तो मैं वापस से शांत होकर बैठ गया। थोड़ी देर में मुझे भी नींद आने लगी तो मैंने रूहान को उठा दिया और खुद सो गया। रूहान काफ़ी देर तक अच्छे से आसपास नज़र रख रहा था, लेकिन जल्द ही उसके कानों पर किसी के रोने की आवाज़ आई और वो डर गया। वो उठ खड़ा हुआ। उसे लगा कि कोई ताड़ के पेड़ के पीछे है और वो तुरंत पेड़ के पीछे देखने लगा। लेकिन अजीब बात तो ये थी कि आवाज़ तो पेड़ के पीछे से ही आ रही थी, पर वहाँ कोई था ही नहीं। रूहान ने सोचा, ये रोने की आवाज़ किसकी है? यहाँ पर कौन हो सकता है? आवाज़ तो किसी औरत की है, लेकिन इतने घने और डरावने जंगल में कोई औरत क्या कर रही होगी? वो इस बारे में सोच ही रहा था कि अचानक उसके कंधे पर मैंने हाथ रखा और रूहान डर के मारे चीख पड़ा। तो मैंने कहा, अरे क्या हुआ यार, चिल्ला क्यों रहे हो? अरे मैं हूँ। तो रूहान ने कहा, तुम उठ क्यों गए? तो मैंने कहा, वो मुझे किसी के रोने की आवाज़ आई, तुम्हें सुनाई दे रही है क्या? रूहान की आंखें खुली की खुली रह गई। ये उसका कोई वहम नहीं था, ये सच था। रूहान ने कहा, तुम्हें भी सुनाई दे रही है? मैं भी वही देख रहा था कि कौन है यहाँ। तभी अचानक से मैंने पेड़ के पीछे से एक चेहरे को झांकते हुए देखा और उसे अचानक देखकर मैं डर गया। मैंने रूहान से कहा, वो, वो देखो, वहाँ कोई है। मेरा डरा हुआ चेहरा देखकर रूहान तुरंत पीछे मुड़ा, लेकिन उसके पीछे मुड़ने से पहले ही पेड़ के पीछे झांकता हुआ चेहरा गायब हो गया। रूहान ने पूछा, कौन था यार? मैंने तो किसी को नहीं देखा। मैं जल्दी से पेड़ के पीछे गया, लेकिन उसे वहां पर कोई नहीं दिखा और ना ही मैंने वहां से किसी को भागते हुए देखा। तो मैंने सोचा, ऐसे कैसे कोई अचानक गायब हो सकता है? लगता है मेरी आंखों का धोखा था। रूहान ने नोटिस किया कि रोने की आवाज़ भी गायब हो गई है। फिर मुझे ऐसा महसूस हुआ कि हमें कोई देख रहा है, इसलिए मैं अपनी बंदूक पकड़कर आसपास की जांच करने के लिए निकल गया और रूहान को वहीं बाकी साथियों की रखवाली के लिए छोड़ गया, जो अभी भी सो रहे थे। मैं उस जगह से ज़्यादा दूर नहीं गया था, पर रूहान की नज़र से दूर था।
जब मुझे लगा कि वहाँ कोई नहीं है तो मैं वापस आने के लिए मुड़ गया, पर उसी वक्त मेरी नज़र एक औरत पर गई। वो मेरी ओर पीठ करके खड़ी हुई थी। उसके कंधे हिल रहे थे, जैसे कि वो रो रही हो। मैं उसे वहाँ देखकर हैरान हो गया। मैंने उसका चेहरा देखने की कोशिश की, लेकिन देख नहीं पाया। उस औरत के लंबे बाल थे जो कि उसके कमर के नीचे तक आ रहे थे। मैं उसके पास जाने लगा, लेकिन फिर देखा कि जैसे ही मैं एक कदम आगे बढ़ाता, वो औरत भी एक कदम आगे बढ़ जाती। मैं उसकी तरफ बढ़ता गया और वो औरत भी पता नहीं कौन सी दिशा में आगे बढ़ने लगी। कुछ देर के बाद हम दोनों ही एक बहते हुए नाले के पास पहुंच गए। वो औरत ठीक उस नाले के पास जाकर बैठ गई। मेरे दिल की धड़कन बढ़ती जा रही थी। मुझे डर लग रहा था, तो मैंने पूछा, आ, आप यहाँ क्या कर रही हैं? उस औरत ने पलट कर ही नहीं देखा। मैंने फिर से कहा, आप जानती नहीं हैं कि इस जंगल में फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के अलावा कोई नहीं आ सकता। आप इतनी रात को अकेले यहाँ क्या कर रही हैं? उस औरत ने अचानक से रोना शुरू कर दिया। ये देखकर मैं हैरान हो गया। मैंने इधर उधर देखा और उस औरत ने कहा, मेरे बच्चे डूब गए। ये बोलकर वो जोर जोर से रोने लगी। मैं बहुत ज़्यादा चौंक गया और बिना कुछ सोचे उस नाले के पास चला गया। मैंने देखा कि नाले में ज़्यादा पानी है ही नहीं, यानी कोई वहाँ डूब ही नहीं सकता। मैंने उस औरत की ओर देखा और उसका चेहरा देखकर मेरे होश उड़ गए। उस औरत के चेहरे पर बहुत ज़्यादा चोटें लगी हुई थी, जैसे कि किसी ने उसे बहुत मारा हो। सर से खून बह रहा था और बहुत सारे खरोचें भी थी। मैंने उससे पूछा, ये क्या हुआ आपको? आपको इतनी चोटें कैसे लगी? उस औरत ने कहा, उन्होंने बहुत मारा मुझे और मेरे बच्चों को भी डुबो दिया। मैंने पूछा, किसने मारा? क्या हुआ आपके साथ? उस औरत ने कुछ नहीं कहा, बस रोती गई। मुझको कुछ समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं। तो मैंने कहा, देखिए आप घबराइए मत, बताइए क्या हुआ है, हो सकता है हम आपकी कुछ मदद कर सकें। तो उस औरत ने कहा, मेरे बच्चे वहाँ हैं, उसे बाहर निकालो। उस औरत ने नाले के पानी की ओर इशारा करते हुए ये बात कही। मैंने बोला, देखिए यहाँ कोई नहीं है। उस औरत ने कहा, वो यहीं पर है, मुझे पुकार रहे हैं, देखो उन्हें, बाहर निकालो प्लीज़। मुझे लगा कि वो औरत पागल हो गई है और शायद उसे किसी बात का सदमा लगा हो। तो मैंने कहा, आपको गलत फहमी हो रही है, देखिए वहाँ पर कोई नहीं है, आपको इतनी रात को इस जंगल में नहीं आना चाहिए था, कहाँ से आई हैं आप? उस औरत ने कहा, पिछले पाँच साल से मैं यहीं कैद थी, तुम लोगों ने मुझे आज़ाद कर दिया। मुझे कुछ समझ नहीं आया। उस औरत ने फिर एक चौंका देने वाली बात कही। उसने कहा, मुझे भूख लगी है, मैं सालों से भूखी हूँ, मुझे खून चाहिए। मैंने जब ये बात सुनी तो मैं सहम गया और कहा, खून? खून क्यों चाहिए? उस औरत ने कहा, मुझे भूख लगी है, मैं प्यासी हूँ, मुझे खून चाहिए।
मुझको यकीन हो गया था कि वो औरत सच में ही पागल है, इसलिए मैंने कहा, अजीब पागलपन है, चलिए जाइए यहाँ से। उस औरत ने फिर से कहा, मुझे प्यास लगी है, मुझे खून चाहिए। ये बोलकर वो औरत मेरी ओर मुड़ी और गुस्से भरी आंखों से देखने लगी। उसने बोला, पाँच साल से खून पीने के लिए तड़प रही हूं मैं। उन लोगों ने मुझे यहाँ कैद कर रखा था, लेकिन अब तुमने मुझे वापस से आज़ाद कर दिया। मैं डर के एक कदम पीछे हट गया और उससे पूछा, बोलना क्या चाहती हैं आप? आपकी दिमागी हालत ठीक नहीं है क्या? कहाँ से आई हैं आप? यहाँ से बाहर जाने का रास्ता कहाँ है? मुझे बताइए, मैं आपको आपके घर छोड़कर आऊँगा। फिर वो औरत वापस से रोने लगी और कहा, मुझे मेरे घर से निकाल दिया उन लोगों ने और मेरे बच्चों को भी डुबा दिया। मुझे एक भी बात समझ नहीं आ रही थी, सारी बात मेरे सर के ऊपर से जा रही थी। तो मैंने कहा, देखिए, अगर आपके साथ कोई बुरा सुलूक हुआ है तो आप मुझे बताइए, हम कानून का सहारा लेकर आपको इंसाफ दिलाएंगे। कानून का नाम सुनते ही उसे पता नहीं क्या हुआ, उस औरत ने अचानक मुझे एक जोरदार तमाचा मार दिया और मेरी गर्दन पकड़कर कहा, कानून, तेरा कानून मुझे इंसाफ दिलाएगा? अरे तेरा कानून सिर्फ पैसे का भूखा है। मैं अपनी गर्दन से उसका हाथ हटाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन वो औरत मुझे छोड़ ही नहीं रही थी। और फिर थोड़ी देर के बाद मुझे गले में दर्द होने लगा, क्योंकि पता नहीं कैसे पर उस औरत के नाखून खुद ब खुद लंबे होने लगे और मेरी गर्दन में चुभने लगे। फिर मैंने नोटिस किया कि उस औरत के चेहरे का रंग भी बदलने लगा, उसकी आंखें सफ़ेद हो रही थी और जब उसने अपना मुंह खोला तो उसके दांत भी एक पिशाच की तरह नुकीले बन गए थे। मेरा पूरा शरीर उसे देखकर कांप उठा। उसके चेहरे का रंग सफ़ेद पड़ गया और मैं उसके चंगुल से छूटने की कोशिश में छटपटाने लगा। तो मैंने कहा, कौन हो, कौन हो तुम? मुझे छोड़ दो। उस औरत ने कहा, Yakshini, Yakshini हूं मैं। ये बोलकर उस Yakshini ने अपने दांत मेरे गर्दन में घुसा दिए और मेरा खून चूसने लगी। मैं बहुत जोर से चीख पड़ा और मेरी बंदूक भी हाथ से छूट कर गिर गई। मेरी आवाज़ सुनकर शायद मेरे साथी भी उठ गए जो दूसरी तरफ सो रहे थे। अन्वित ने रूहान और गगन से पूछा, ये ये चीख तो विकास की थी ना, कहाँ है वो? तो रूहान ने उसे बताया कि मैं आसपास की जगह चेक करने गया हुआ था। गगन ने उससे चिल्लाते हुए कहा, अरे उसे अकेले क्यों जाने दिया तुमने? चलो जल्दी देखते हैं, कहीं किसी जंगली जानवर ने हमला तो नहीं कर दिया उसके ऊपर। फिर मेरे तीनों साथी मुझे ढूंढने के लिए निकल पड़े। वहीं दूसरी तरफ मैं दर्द से तड़प रहा था। मैंने उस Yakshini को दूर हटाने की पूरी कोशिश की, लेकिन Yakshini मेरा खून पीने में मगन थी और मुझे छोड़ ही नहीं रही थी। मैं जमीन पर गिर पड़ा और Yakshini मेरा खून चूसती गई। तभी मैंने जमीन पर अपने हाथ पैर मारे और अपनी बंदूक को पकड़ने की कोशिश की जिससे मैं Yakshini को मार सकूं।
मेरी बंदूक मेरे पहुंच से बाहर थी, लेकिन किसी तरह मैंने अपनी बंदूक पकड़ ही ली और उससे yakshini को शूट किया। जैसे ही मैंने yakshini पर तीन चार गोलियां चलाईं, yakshini पता नहीं कहाँ गायब हो गई और इस तरह उस समय मैंने अपनी जान बचा ली। मुझे ऐसा लग रहा था जैसे कि yakshini ने मेरे शरीर का सारा खून चूस लिया है। मेरी गर्दन में भयंकर दर्द हो रहा था और आंखों के आगे बेहोशी छाने लगी थी और फिर तुरंत मैं बेहोश हो गया। मेरे साथी मुझे हर जगह तलाश रहे थे, लेकिन उन्हें मेरा कुछ पता नहीं चल पा रहा था। उस अंधेरे जंगल में सब लोग इधर उधर जाकर मुझे ढूंढ रहे थे। तभी अन्वित के हाथ से उसका टॉर्च गिर गया और टूट गया। अन्वित को फिर कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। उसके बाद उसने गगन और रूहान को आवाज़ दी तो पता चला कि वो लोग भी उससे अलग हो गए थे। अब अन्वित अंधेरे में ही सबको ढूंढने लगा। दूसरी तरफ गगन और रूहान मुझे ढूंढते हुए उस जगह पहुंच गए जहां मैं बेहोश पड़ा हुआ था। मुझे देखकर दोनों के होश उड़ गए। दोनों फिर मेरे पास आए और देखा कि मेरी गर्दन में किसी के दांतों के निशान हैं जहां से काफ़ी खून बह रहा है और जहां पर दांतों के निशान थे वो पूरी जगह काली पड़ गई थी। तो रूहान ने कहा, इसे सच में किसी जंगली जानवर ने काटा है। तो गगन ने कहा, लेकिन ऐसा कौन काटता है यार, मुझे लग रहा है किसी जहरीले सांप ने काट लिया इसे। तो रूहान ने बोला, अरे भाई, सांप के काटने पर गर्दन में इतने बड़े गड्ढे नहीं होते हैं, जरा देखो, ऐसा लग रहा है कि किसी जंगली जानवर ने अपने दांत ही घुसा दिए हो, अब क्या करें हम। तो गगन ने कहा, इसे जल्दी से हॉस्पिटल ले जाना होगा यार, अगर शरीर में जहर फैल गया तो मुझे नहीं लगता कि ये रात भर सरवाइव कर पाएगा, लेकिन इस वक्त कैसे लेकर जाएंगे इसे जंगल के बाहर। तो रूहान ने बोला, हमें अभी इसी वक्त हेल्प टीम बुलानी होगी, चलो जल्दी हेड ऑफिस से कांटेक्ट करना होगा हमें। उसके बाद वो दोनों मुझे वापस से ताड़ के पेड़ के पास ले जाने लगे। तभी अचानक उन्हें ख्याल आया कि अन्वित भी वहाँ पर नहीं है। तो रूहान ने कहा, अरे अब ये अन्वित कहाँ गया, एक के बाद एक मुसीबत आती जा रही है, अब उसे कहाँ ढूंढे। तो रूहान ने कहा, तुम इसे लेकर जाओ, मैं अन्वित को देख लेता हूँ। गगन मुझे लेकर उस पेड़ की तरफ चल दिया और रूहान अन्वित को ढूंढने लगा। अन्वित उस समय हम सबको ढूंढ रहा था और ढूंढते ढूंढते वो भी उस नाले के पास पहुंच गया। अन्वित ने सोचा, बड़ी प्यास लगी है और मेरा सारा सामान तो उस जगह पर है, कहीं यहाँ का पानी पीकर बीमार न पड़ जाऊं, लेकिन गला भी सूख रहा है, एक घूंट पीने में क्या ही बुराई है। ये सोचकर वो नाले के पास चला गया और पानी पीने ही वाला था कि उसे पीछे से आवाज़ आती है जो yakshini की थी। अन्वित ने पीछे मुड़कर देखा कि खून से लथपथ एक औरत उसके सामने खड़ी है और वो रो रही है। अन्वित उसे अचानक अपने सामने देखकर डर गया था। तो अन्वित ने पूछा, कौन हो तुम और तुम्हारी ये हालत किसने की?
उस औरत ने कहा, वो वो मेरे बच्चे मेरे बच्चे डूब गए, उन्हें बाहर निकालो। अन्वित ने पूछा, कहाँ डूब गए? Yakshini ने पानी की ओर इशारा किया और अन्वित ने पानी में देखने की कोशिश की। उसने Yakshini की ओर देखे बिना ही कहा, यहाँ कोई नहीं है। अगर तुम्हारे बच्चे इसमें गिर गए हैं तो अब तक तो मर चुके होंगे। लेकिन ये बात सुनकर Yakshini के चेहरे का रंग बदल गया और वो गुस्से में तमतमा गई। उसकी परछाई अचानक से उस पानी में दिखने लगी, जो कि अंधेरे में दिखना नामुमकिन थी, और उसकी बिल्कुल क्लियर और डरावनी परछाई देखकर अन्वित की आंखें खुली की खुली रह गई। फिर जैसे ही वो वापस से पीछे मुड़ा, Yakshini वहां से गायब हो गई। अन्वित के पास कुछ शब्द ही नहीं थे कहने के लिए। उस समय उसकी जो हालत हुई वो उसे बयान भी नहीं कर पा रहा था। फिर उसने वापस से पानी की ओर देखा और ये देखकर उसके होश उड़ गए कि Yakshini अभी भी वहां पर खड़ी हुई दिखाई दे रही है। इससे पहले कि अन्वित कुछ बोल पाता, अचानक से नाले के पानी से एक लंबा हाथ बाहर आया और उसके सिर को पकड़कर पानी के अंदर खींचने लगा। अन्वित छटपटा रहा था, पानी से निकलने की कोशिश कर रहा था, लेकिन उसका कोई फायदा नहीं हुआ। उसकी बंदूक भी उसने किनारे पर रख दी थी और वो अपनी बंदूक भी नहीं ले पा रहा था। उसकी सांसें भर गई थी और शायद वो दस सेकंड और पानी के अंदर होता तो उसकी जान चली ही जाती, लेकिन उसकी मौत उस रात नहीं लिखी थी, इसलिए समय पर वहां रूहान आ गया और उसने अन्वित को मौत से लड़ते हुए देख लिया। रूहान ने बिना समय गंवाए अन्वित का पैर पकड़कर खींचा। अन्वित का चेहरा बुरी तरह से घायल हो गया था, हर जगह खरोच लगी हुई थी। वो तो भगवान का शुक्र है कि वो बच गया। वो हाँफ रहा था और रूहान उसे संभाल रहा था। वहीं दूसरी तरफ मेरी हालत बिगड़ रही थी। गगन मुझे उस पेड़ के नीचे वापस लेकर गया और जल्दी से हेड ऑफिस से कांटेक्ट करने की कोशिश की, पर नेटवर्क प्रॉब्लम की वजह से उनसे कांटेक्ट नहीं हो पाया। गगन बार बार उनसे कांटेक्ट करने की कोशिश कर रहा था। फिर थोड़ी ही देर में रूहान भी अन्वित को लेकर वहां पर आ गया। उस स्थिति को देखते हुए गगन ने पहले मेरी चोट पर पट्टी बांधी ताकि खून रुक सके। अन्वित ने गगन और रूहान को वहां पर बैठकर वो सारी बातें बताई जो उसके साथ हुई थी। सब लोग बेहद डर गए थे। उसकी बातें सुनकर उन्हें भी ये समझ आ गया कि मेरी हालत भी उसी Yakshini की वजह से हुई थी। जल्द ही लाख कोशिश करने के बाद हेड ऑफिस से कांटेक्ट हो गया और रूहान ने उन्हें सारी बातें बताकर मदद मांगने की कोशिश की। तो हेड ने कहा, इतनी जल्दी तुम लोगों तक मेडिकल हेल्प नहीं पहुंच पाएगी, मैं गांव के लोगों से बात करके देखता हूं। अब वो लोग ही तुम्हारी मदद कर सकते हैं, तब तक तुम लोग वहीं रहना जहां पर हो। तो रूहान ने बोला, तब तक तो विकास की हालत और भी ज़्यादा ख़राब हो सकती है, हमें खुद जंगल से बाहर निकलने की कोशिश करनी पड़ेगी। इसके बाद रूहान मुझे और गगन अन्वित को लेकर जंगल से बाहर जाने लगा।
जंगल के बाहर जाते समय उन लोगों को फिर से yakshini की रोने की आवाज़ आने लगी। वो लोग बहुत डरे हुए थे और जल्दी जल्दी जंगल से बाहर जाने लगे। बीच में उन्हें ऐसा भी महसूस हुआ कि कोई उनका पीछा कर रहा है, लेकिन उन्होंने पीछे मुड़कर नहीं देखा और चलते रहे। इसके बाद अचानक से उनके सामने वो yakshini आ गई। वो रोते हुए कहने लगी, मत जाओ, मेरे बच्चे डूब गए हैं, उन्हें बाहर निकाल दो, उन्हें बचाओ। रूहान, गगन और अन्वित उसे देखकर थरथरा उठे। वो हवा में उड़ रही थी और लगातार अपने बच्चों को बचाने वाली बात कह रही थी। रूहान ने कहा, चलो जल्दी, उसकी बातों पर ध्यान मत दो। उसकी बात सुनकर सब लोग जल्दी जल्दी चलने लगे। मैं तो बेहोश था, इसलिए वो लोग ही मुझे अपने कंधे के सहारे लेकर जा रहे थे। फिर करीब दो घंटे लगे हमें उस जंगल से बाहर निकलने में। जंगल के बाहर निकलने के बाद भी वो आवाज़ आ रही थी। इसके बाद वो लोग मुझे बारगढ़ लेकर गए, जहाँ एक वैद्य ने मेरा इलाज किया। मुझे दो दिन तक होश नहीं आया था और जब मुझे होश आया तो मैंने अपने आप को उसी वैद्य के घर में पड़े हुए पाया। होश आने के बाद मुझे रूहान, अन्वित और गगन ने बताया कि उस जंगल में उनके साथ क्या क्या हुआ और कैसे हम बाहर आए। लेकिन मेरे मन में ये सवाल उठ रहा था कि वो yakshini कौन थी और वो वहाँ कैसे आई और उसकी वैसी हालत कैसे हुई। तो मैंने ये सवाल वैद्य से पूछा, तब वैद्य ने हमें उस yakshini की कहानी बताई। वैद्य ने बताया, वो yakshini थी जिसका नाम सुषमा था। वो अपने पति और दो बच्चों के साथ बारगढ़ में ही रहा करती थी। उसका पति और पति के घर वाले उसके साथ बहुत बुरा बर्ताव किया करते थे, क्योंकि सुषमा की दो बेटियां थीं और उसके घर वालों को तो बेटे चाहिए थे और इस वजह से सुषमा को बहुत मारा करते थे। एक दिन उन लोगों ने सुषमा को इतना मारा कि वो दोनों बच्चों को लेकर जंगल की तरफ भाग गई, लेकिन उसके पति ने वहां भी उसका पीछा नहीं छोड़ा। उसके परिवार वालों ने उसके दोनों बच्चों को जंगल के नाले में डुबाकर मार डाला और उसके बाद सुषमा को भी मार डाला। तब से उसकी आत्मा yakshini बनकर उस जंगल में भटक रही थी। वो कोई भूत प्रेत नहीं है, लेकिन उसकी हत्या बेरहमी से हुई, इसलिए वो yakshini बन गई और जो भी उस जंगल में जाता है उसका खून पीने के लिए वो उसे मार दिया करती थी। जो भी उस जंगल में जाता था वो उससे अपने बच्चों को बचाने के लिए कहती थी। बहुत लोग उसके हाथों मारे गए थे और इस वजह से तंत्रों मंत्रों के जरिए उसे जंगल के उस हिस्से में कैद कर दिया गया था। वो ताड़ के पेड़ पर ही रहा करती थी, इसलिए जंगल के एक छोटे से हिस्से में उसे कैद करने के लिए ताड़ के पेड़ पर लाल धागे बांधे गए थे, जो कि अभिमंत्रित थे। जब उन धागों को तोड़ दिया गया तब वो उस जगह से आज़ाद हो गई और वापस से पूरे जंगल में भटकने लगी। मैंने अपने दोस्तों के चेहरे देखे, सबके होश उड़ गए थे उस घटना को सुनकर। तो अभिराज ने पूछा, तो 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 क्या फिर उस Yakshini ने बारगढ़ को कुछ नहीं किया? तो मैंने कहा, नहीं, क्योंकि उसकी मौत उसी जंगल में हुई थी, इसलिए वो उस जंगल के बाहर नहीं आ सकती थी। मुझे नहीं पता कि उसके बाद उस Yakshini को वापस कैद किया गया या नहीं, क्योंकि जो घटना हमारे साथ घटी थी उसके बाद हमने बिना समय गंवाए वहां से निकल जाना ही सही समझा। मुझे लगता है कि वो उसी जंगल में अपने बच्चों के लिए तड़प रही होगी या फिर उसे मोक्ष भी मिल गया होगा। एक वो दिन है और एक आज का दिन है। मैंने आज तक बारगढ़ की तरफ पलट कर नहीं देखा। मेरे दोस्त सुनील ने पूछा, मतलब आपने सच में एक चुड़ैल का सामना किया है? मुझे तो यकीन ही नहीं हो रहा है। तो मैंने कहा, दोस्त ये बात है ही ऐसी कि इस पर विश्वास करना मुश्किल है, लेकिन मेरे साथ घटी हुई उस घटना ने मुझे तो ये मानने पर मजबूर कर दिया है कि भूत, प्रेत, पिशाच, यक्ष, Yakshini ये सचमुच होते हैं। पूरी कहानी सुनाते सुनाते कब रात के आठ बज गए पता ही नहीं चला। तो मैंने कहा, चलो दोस्तों अब घर चलते हैं, अनु मेरे लिए परेशान हो रही होगी। इसके बाद बाकी सब लोग भी अपने अपने घर जाने के लिए निकल पड़े और मैं भी अपने घर आ गया। दोस्तों अगर मैं सच कहूँ तो मुझे आज भी वो रात बहुत अच्छी तरह से याद है। Yakshini का वो डरावना चेहरा आज भी मैं भूल नहीं पाया हूँ और मैं जानता हूँ कि वो रात मैं मरते दम तक नहीं भूल पाऊँगा। दोस्तों I hope आपको ये कहानी ज़रूर पसंद आई होगी। तो यार प्लीज़ अपने भाई को सपोर्ट करो यार। तबीयत ख़राब थी फिर भी आप लोगों के लिए स्टोरी मैंने रिकॉर्ड की और आप लोगों के लिए स्टोरी अपलोड की। तो प्लीज़ यार अपने भाई को सपोर्ट करो और जितना हो सके प्लीज़ इस वीडियो को शेयर करो, comment करो। तो चलिए जल्द ही आपसे मिलते हैं एक और खौफनाक कहानी के साथ। तब तक के लिए गुड नाइट।